स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। अगर आप भी आईटीआई का एग्जामिनेशन दे चुके हैं जुलाई 2023 का और आपका रिजल्ट आ चुका है एंड आप रिजल्ट से संतुष्ट अगर नहीं हैं, किसी रीज़न से आपको लगता है कि आपके नंबर कम हैं या आप फेल हैं और आपको लगता है कि नहीं आपने अच्छे क्वेश्चंस किए थे, आपको पास होना चाहिए, या प्रैक्टिकल वगैरह में आपके नंबर कम हैं किसी भी रीज़न से, तो आप उसका एग्जामिनेशन रिलेटेड ग्रीवेंस कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ अगर आपकी प्रोफाइल में कोई मिस्टेक है, जैसे आपकी डेट ऑफ बर्थ गलत हो, आपका आधार नंबर गलत हो, आपका फ़ोटो गलत हो, पापा का नाम, मम्मी का नाम या आपके नाम में कोई मिस्टेक हो, तो आप उसे भी यहाँ पे अभी करेक्ट करवा सकते हैं। डीजीटी की तरफ से एक इस तरह का मेल आया है एंड साथ में आगे हम लोग बात करेंगे किसे किसे ग्रीवेंस रेज करना चाहिए एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या आपको खुद करना चाहिए या आईटीआई से कांटेक्ट करना चाहिए, इन सब के विषय में चर्चा करेंगे। उसके पहले यहाँ पे देख लीजिए, मेल आपको भी इस तरह से आया होगा। The link for exam related grievance for July 2023 examination has been opened. If you are not satisfied with your result, you can raise the grievance. The process for the same is provided in the blue link. इस पर आपको एक यूज़र मैनुअल मिल जाता है जिसमें पूरा स्टेप बाय स्टेप बताया गया है कि किस तरह से ग्रीवेंस करना है। तो देखिए, ये 19 सितंबर 2023 से स्टार्ट हो चुका है ग्रीवेंस करना और इसकी जो लास्ट डेट रखी गई वो है 3 अक्टूबर 2023। तो अगर आपको करना है प्रोफाइल रिलेटेड या एग्ज़ाम रिलेटेड, तो इन डेट से पहले आपको कर लेना है, अदरवाइज़ फिर आपको मुश्किल हो जाएगा अपने नाम में या किसी चीज़ में कोई करेक्शन करवा पाना। तो ग्रीवेंस करने के लिए आपको आना होगा यहाँ पे कंप्लेंट टूल पे, NCVT MIS की वेबसाइट पे। आगे बढ़े उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट, प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा एंड चैनल पे नया नहीं सब्सक्राइब किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा और ऐसी सभी अपडेट व इन्फॉर्मेशन के लिए tech study ITI Telegram channel पे जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दी है। कंप्लेंट टूल पे आप जैसे आएंगे नीचे देखें ग्रीवेंस का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे एक ऑप्शन होगा लॉक ग्रीवेंस का, एक होगा ग्रीवेंस व्यू का। तो व्यू आप तब करेंगे जब आप लॉक कर चुके होंगे ऑलरेडी। तो लॉक ग्रीवेंस पे यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे पहले सिर्फ एग्ज़ाम रिलेटेड था, बट अभी के टाइम पे यहाँ आप देखेंगे तो प्रोफाइल से रिलेटेड और एग्ज़ाम से रिलेटेड दोनों यहाँ पे ओपन हो चुका है। अब हम बात कर लें एग्ज़ाम रिलेटेड ग्रीवेंस किसे रेज करना चाहिए। देखिए, अगर आप पास हैं एग्ज़ाम में तो आपको हमारा जो सजेशन है वो ये है कि आपको बिल्कुल भी ग्रीवेंस रेज नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप पास हैं तो इतना ध्यान रखिए कि आपका रिजल्ट भी होल्ड हो जाएगा, फिर थोड़ा टाइम लग जाएगा रिजल्ट आने में, मार्कशीट आने में। तो दो चार छः नंबर अगर आपको ऐसे लगते हैं कम भी हैं तो आपको नहीं रेज करना चाहिए, चाहे प्रैक्टिकल में हो चाहे सेशनल में हो। तो पास हैं तो ग्रीवेंस मत रेज कीजिएगा, स्पेशली एग्जाम रिलेटेड। अगर आपके प्रोफाइल में कुछ मिस्टेक है उन सब के लिए आप ग्रीवेंस जो है रेज कर सकते हैं।
अब बात करें फेल कैंडिडेट्स की। अगर आप फेल हैं, ठीक है, अब फेल में आप दो तरह से फेल हो सकते हैं। एक आप प्रैक्टिकल या ड्राइंग के एग्जाम में फेल हो सकते हैं अगर आपका पुराना एग्ज़ाम है तो। दूसरा है आप जो सीबीटी एग्ज़ाम हुआ था उसमें फ़ेल हो सकते हैं। तो अगर आप प्रैक्टिकल में फ़ेल हुए हैं, मीन्स आपका नंबर कम चढ़ा है, कुछ हुआ है, तब आप इसका अलग ग्रीवेंस करेंगे, सीबीटी वाले एग्ज़ाम का आपको अलग ग्रीवेंस करना होगा। लेकिन जो कैंडिडेट फेल हैं और सोच रहे हैं, चलिए मान लीजिए किसी कैंडिडेट का 24 नंबर है, सीबीटी एग्ज़ाम की बात कर रहे हैं, और आप सोच रहे हैं चलो हम ग्रीवेंस रेज कर देते हैं, हमें लगता है हमारा नंबर बढ़ना चाहिए, तो ऐसे कैंडिडेट को ग्रीवेंस रेज करने से पहले हम आपसे प्लीज़ एक रिक्वेस्ट करेंगे कि आप लोग जो है पहले अपना आंसर की चेक कर लीजिए, अपनी प्रोफाइल को ओपन कीजिए, सीबीटी एग्जाम सेंटर के ऑप्शन में जाइए, वहाँ से अपनी आंसर की डाउनलोड करके चेक करिए कि सच में आपने सही आंसर किए भी थे क्वेश्चंस के या नहीं, क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी आपको दिख जाएगा आपने कितने क्वेश्चन सही किए थे, कितने गलत किए थे। तो कई बार आपको नहीं पता होता है, आपको लगता है आपने सब सही किया था और नंबर कम आ जाता है। तो इतना मान के चलिए कि सीबीटी एग्ज़ाम में 0.1% ही चांस है कि आपके नंबर्स बढ़ेंगे, ठीक है। ग्रेस मार्क वगैरह जिनको मिला वो पास हैं, अच्छी बात है, बट नंबर बढ़ने के चांसेस बहुत रेयर हैं, क्योंकि ऑनलाइन एग्जाम हुआ है, सारी चीज़ें ऑनलाइन जो है चेक हो गई हैं, तो इसमें नंबर्स बढ़ने के चांसेस बहुत कम हैं। रही बात प्रैक्टिकल एग्जाम की, इसमें अगर आईटीआई से कुछ गड़बड़ हुई है, नंबर आपका नहीं चढ़ा है, एबसेंट शो कर रहे हैं जबकि आपने प्रैक्टिकल दिया हो, तो इसके लिए आप ग्रीवेंस रेज कर सकते हैं, ठीक है। इसका क्या प्रोसेस होगा आगे बात कर लेते हैं। एंड सबसे इंपॉर्टेंट जो ग्रीवेंस है वो है आपका प्रोफाइल रिलेटेड, ठीक है। जो प्रोफाइल रिलेटेड ग्रीवेंस होता है, इसमें आपके मान लीजिए नाम में कुछ स्पेलिंग मिस्टेक हो गई हो, उसे आप सही करा सकते हैं। फादर्स नेम में कुछ मिस्टेक हो तो उसे आप सही करा सकते हैं। मम्मी के नाम में कोई मिस्टेक हो उसे आप सही करा सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ कई बार कैंडिडेट्स की गलत हो जाती है, उसे सही करवा सकते हैं। प्रोफाइल फ़ोटो आपकी गलत है, उसे आप करेक्ट करवा सकते हैं। बट इन सब का एक प्रोसेस है, उस प्रोसेस को आपको फॉलो करना होगा। तो कोई भी ग्रीवेंस आप अपने आप से मत कीजिएगा, कोशिश कीजिए अपने आईटीआई से कांटेक्ट करके उनके थ्रू जाके करवाइएगा, उनकी निगरानी में करिएगा, जिससे आपको कोई परेशानी ना हो और थोड़ी बहुत जिम्मेदारी आईटीआई की भी हो। अगर कोई पास कैंडिडेट ग्रीवेंस करने जा रहा है अपना नंबर बढ़वाने के लिए, वैसे तो करिएगा मत। अगर आप करने की सोच रहे हैं उस केस में आप पहले अपना मार्कशीट और सर्टिफिकेट डाउनलोड करके रख लीजिएगा, क्योंकि जैसे आप ग्रीवेंस रेज करेंगे उसके बाद आपकी प्रोफाइल जो है लॉक हो जाएगी। जब तक ग्रीवेंस आपका पूरा अप्रूव नहीं होता फाइनल, ठीक है, तब तक आप फिर मार्कशीट और सर्टिफिकेट डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। तो ये चीज़ का भी ध्यान रखिएगा, अदरवाइज़ आप कई बार आनन फानन में कर देते हैं, फिर आपको मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। तो यहाँ आप अपना ट्रेनी नेम एंटर करेंगे, यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, यहाँ पे कौन सा एग्जाम रिलेटेड चाहिए या प्रोफाइल रिलेटेड, उसे सेलेक्ट करके जैसे आप नेक्स्ट करेंगे फिर आगे फर्दर स्टेप आपके ओपन हो जाएंगे उस चीज़ को सही करने के लिए। लेकिन फिर हम आपसे कहेंगे आईटीआई से कांटेक्ट करके कीजिएगा, ऐसे मत कीजिएगा, क्योंकि प्रोफाइल रिलेटेड ग्रीवेंस जब आप करने जाएंगे आप अगर नेम में करेक्शन करते हैं तो आपको जाके जो आईटीआई है वहाँ के थ्रू नोडल आईटीआई में जाके आपको अपना इसका एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लाइक दसवीं की मार्कशीट देनी होगी। पापा का नाम करेक्शन दसवीं की मार्कशीट, मम्मी का नाम करेक्शन टेंथ की मार्कशीट सबमिट करनी होगी जाके। डेट ऑफ बर्थ उसमें भी टेंथ की मार्कशीट सबमिट करनी होगी। फ़ोटो अगर आपको चेंज कराना है, फ़ोटो मान लीजिए कुछ मिस्टेक हो गया है, इस केस में आपको एक एफिडेविट बनवा के देना होगा स्टाम्प पेपर पे आईटीआई में, तब कहीं जाके आपका ये सब कुछ अप्रूव होगा। आप सिर्फ रेज कर देंगे, आईटीआई में आप जाके कुछ नहीं सबमिट करेंगे, आपका ग्रीवेंस अप्रूव नहीं होगा, रिजेक्ट हो जाएगा एसपीआईयू या एनपीआईयू कहीं ना कहीं से, ठीक, आगे नहीं बढ़ पाएगा। तो इसीलिए बता रहे हैं कि ये सारी चीज़ें आपको करनी होंगी। एग्जाम रिलेटेड ग्रीवेंस आप करते हैं तो आपको करना है, उसके बाद ये ऑलरेडी एसपीआईयू के पास पहुंच जाएगा। फिर भी आपको एक बार अपने नोडल आईटीआई या अपने आईटीआई में जहां भी आप पढ़ रहे हैं वहां आपको इन्फॉर्म करते हुए ही करना है, इसको डायरेक्ट नहीं करना है। एंड जैसा हमने बताया पास कैंडिडेट ना करें तो बेहतर है। फेल कैंडिडेट अगर सीबीटी एग्जाम में फेल हैं तो पहले आंसर की मैच कर लीजिए। एंड प्रैक्टिकल या ड्राइंग का अगर आपका पेपर हुआ था, पुराना एग्जाम है, उसमें अगर आपके नंबर एक दो कम है तो आप कोशिश चाहें तो कर सकते हैं ग्रीवेंस का। अदरवाइज़ अगर सीबीटी एग्जाम में फेल हैं तो बैक पेपर आने वाले हैं दिसंबर 2023 में, उसकी आप लोग तैयारी कर लीजिए। ग्रीवेंस में भी टाइम लगेगा, बैक पेपर दे के आराम से आपका दिसंबर के लास्ट तक रिजल्ट आ जाएगा। तो कहीं ना कहीं ग्रीवेंस से बेहतर होगा अगर आप अच्छी पढ़ाई कर लेते हैं, क्योंकि नंबर बढ़ने के चांसेस रेयर हैं अगर ऑनलाइन एग्जाम हुआ है उस केस में। अब यहाँ बात कर लें कि अगर आप ग्रीवेंस रेज करते हैं तो ठीक है, तो वो ओपन कैसे होगा। तो ग्रीवेंस आप जैसे रेज करने जाते हैं, देखिए ग्रीवेंस रेज करने के लिए आप क्या करते हैं, अपना यहाँ नाम टाइप करेंगे, ठीक है, टाइप सेलेक्ट करेंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे, इस तरह का पेज आपके सामने खुल जाएगा, ठीक है। प्रोफाइल रिलेटेड अगर आप खोलते हैं तो इस तरह का पेज आपके सामने खुलेगा। उसके पहले आपके मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी पे एक ओटीपी आएगा, उसे आपको यहाँ पे वेरीफाई करना होगा। अगर आप चाहें तो इसका हमने स्टेप बाय स्टेप पहले का वीडियो बना रखा है, उसको आप देख भी सकते हैं। यहाँ भी सेम स्टेप्स हम आपको बता रहे हैं। जैसे वो करेंगे इस तरह से आपकी प्रोफाइल खुल जाएगी। अब इसमें दिखाएगा पापा का नाम करेक्शन करना है तो इस पर आप क्लिक करेंगे, मम्मी का तो इस पर, डेट ऑफ बर्थ इस पर, ट्रेनी नेम इस पर, इन सब पे क्या करना है आपको क्लिक करना है। कोई अगर मिस्टेक आपको दिखती मम्मी पापा के नाम में तो आपको क्या करना है, जो जो आपको करेक्ट कराना ना उस पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। अब जिस पे आप क्लिक करेंगे वो करेक्ट फॉर्म यहाँ लिखना होगा, जैसे डेट ऑफ बर्थ सही क्या है, आपका सही नाम क्या है, सही आपकी फ़ोटो एक अपलोड करनी होगी, दसवीं बारहवीं की मार्कशीट, ठीक है, एफिडेविट एक अपलोड करना होगा, तब जाके आपका ये सब कुछ चेंज हो पाएगा, ठीक है। नाम के लिए आपको मार्कशीट अपलोड करनी पड़ी, सही फ़ोटो अपलोड करनी पड़ी एंड एक आपका एफिडेविट अपलोड करना पड़ा, तब आप जाके यहाँ पे सबमिट करेंगे ग्रीवेंस। और सबमिट करते ही ग्रीवेंस क्या हो जाएगा आपका, वो चला जाएगा एक ग्रीवेंस नंबर के साथ। आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, साथ में ट्रिपल जीरो वन होता है, दूसरा आप करते हैं ट्रिपल जीरो टू होता है, थ्री होता है, इस तरह से होता है, ठीक है। तो वो चला जाएगा एस पी I U के पास, वहाँ से अप्रूव होगा, फिर एन पी I U से अप्रूव होकर फाइनल आपका रिजल्ट आ जाएगा। अगला आता है आपका एग्जामिनेशन रिलेटेड ग्रीवेंस। अब एग्जामिनेशन रिलेटेड अगर आपको चूज करना है तो देखिए इसमें ऑफलाइन एग्जाम जो होते हैं ड्राइंग और प्रैक्टिकल, ठीक है, यहाँ भी आपका ओटीपी आएगा, उसका आपको अलग ग्रीवेंस रेज करना है, और जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन होते हैं उसका आपको अलग ग्रीवेंस रेज करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, आप किस में फेल हैं किस में पास हैं, इस तरह से आपका रिजल्ट आपके सामने खुल जाएगा। अब यहाँ आपको सेलेक्ट करना होगा कि मेन सब्जेक्ट के लिए कर रहे हैं, ट्रेड थ्योरी एम्प्लॉयबिलिटी या वर्कशॉप कैलकुलेशन, या प्रैक्टिकल सब्जेक्ट के लिए कर रहे हैं। तो जो आप चूज करेंगे, फिर नीचे सब्जेक्ट चुनने को आ जाएगा किस सब्जेक्ट के लिए आप कर रहे हैं। यहाँ पे कुछ आप डिस्क्रिप्शन में दे सकते हैं कि आपको क्या लगता है आपका नंबर कम या ज़्यादा है, और ग्रीवेंस को सबमिट कर सकते हैं। अगर प्रैक्टिकल सीबीटी दोनों का करना है, दोनों का अलग अलग दो बार लॉगिन करके आपको यहाँ पे ग्रीवेंस रेज करना होगा। ठीक है, तो ये तरीका है ग्रीवेंस रेज करने का। एंड क्यों करना है, किसे किसे करना है, वो भी हमने आपको बता दिया। अभी भी अगर आपको ग्रीवेंस को लेके कोई डाउट है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा, यहाँ पे हम आपको पूरी जानकारी दे देंगे। ठीक है, ग्रीवेंस देखने के लिए कैसे आप देखेंगे उस पर चलते हैं। मान लीजिए आपने ग्रीवेंस रेज कर दिया, अब आपको यहाँ पे ग्रीवेंस व्यू पे क्लिक करना है और जो आपका ग्रीवेंस आईडी है ना उसे आपको यहाँ पे इंटर कर देनी है। जनरली होती क्या है, जी आर, इसके बाद आपका जो रोल नंबर होता है वो, ठीक है, रोल नंबर के बाद ट्रिपल जीरो वन, अगला है तो ट्रिपल जीरो टू, तीन है तो ट्रिपल जीरो थ्री, ये आपका ग्रीवेंस आईडी होता है। अगर आप भूल जाएं तब भी ये आप कर सकते हैं टाइप। इस पर क्लिक करेंगे, गो पे क्लिक करेंगे, आपका जो ग्रीवेंस है वो दिख जाएगा, उसका स्टेटस क्या है क्या नहीं है, जिससे आपको पता चल पाएगा कब तक अप्रूव होगा, कब आपका रिजल्ट सही होगा। लेकिन फाइनली हमने जो बताया उस चीज़ पे ज़रूर आप लोग ध्यान रखिएगा कि ग्रीवेंस प्रोफाइल रिलेटेड तो ज़रूर करा लीजिए, क्योंकि बार बार ये मौका नहीं मिलेगा। बट नंबर से अगर रिलेटेड है और ऑनलाइन एग्जाम में है तो मत कराइएगा, मेरे हिसाब से रिजल्ट आपका होल्ड हो जाएगा, बैक पेपर से भी आप प्रॉब्लम हो सकती है, उसके लिए बेहतर होगा आप बैक पेपर की तैयारी करें। हाँ, ड्राइंग या प्रैक्टिकल में किसी पुराने स्टूडेंट का अगर कुछ है तो पुराने का तो अभी हो नहीं रहा, जुलाई 2023 एग्जामिनेशन का हो रहा है, पुराना भी डाल के देखिएगा, पुराने स्टूडेंट का अगर हो रहा है तो आप करवा लीजिएगा। एंड जिन कैंडिडेट का अभी रिजल्ट आया है, अगर आपके नाम में, पापा मम्मी के नाम में कहीं भी कोई मिस्टेक है तो प्लीज़ उसको करेक्ट करा लीजिएगा। अभी रिसेंट में कई सारे कैंडिडेट का हमारे पास कॉल आया था, अप्रेंटिसशिप के लिए गए थे आरसीएफ कपूरथला में, वहाँ से उनको वापस कर दिया गया, रीजन पापा के नाम में थोड़ी सी स्पेलिंग मिस्टेक थी। ठीक है, तो ये चीज़ आप मत करिएगा, जो आपके हाई स्कूल में है उसको एज इट इज़ अपनी आईटीआई की मार्कशीट में ले आइएगा, अदरवाइज़ आपको बाद में प्रॉब्लम हो सकती है। थैंक यू वेरी मच, ख्याल रखिएगा अपना, मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। एंड जो भी डाउट हो प्लीज़ कमेंट करके जरूर पूछिएगा, एंड चैनल को लाइक, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। थैंक यू, ख्याल रखिएगा अपना।